नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Foodie SaV चैनल में। और चैनल में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। आज हम बनाने जा रहे हैं चनौरी भाजी। ये जो चनौरी भाजी है वो चने के खेत में खरपतवार की तरह उगते हैं, लेकिन हम छत्तीसगढ़िया लोग इसे भी भाजी के रूप में उपयोग करते हैं। तो इसको साफ करने के लिए इसकी बड़ी डंडियों और बूढ़ी पत्तियों को अलग कर लेंगे और इस तरह से ले लेंगे। अब हम एक कढ़ाई में टमाटर को पहले थोड़ा सा पकाएंगे। तेल का इस्तेमाल अभी नहीं करेंगे, बाद में करेंगे। इसमें नमक डाल देंगे ताकि ये गल जाए और ढक कर रखेंगे। इससे पहले इसमें जो हमने दाल भिगा कर रखे हैं वो डाल देंगे। हमने चने की दाल का इस्तेमाल किया लगभग आधा कटोरी, और इसको ढक देते हैं। ढक्कन खोलने के बाद इसको फिर से चम्मच चला लेते हैं ताकि ये बहुत अच्छे से पक जाए, गल जाए। जब हमारी टमाटर पूरी तरीके से पक कर गल जाएगी तब हम इसमें धुली हुई भाजियाँ डालेंगे। टमाटर बहुत अच्छे से पक गया है। अब हम इसमें जो भाजी हमने धोकर रखी है साफ करके वो इसमें डाल देंगे और ढक्कन ढक देंगे फिर से। इस तरह से सारी भाजियाँ इसमें डाल देंगे। दोस्तों, चनौरी की भाजियाँ बहुत ही स्वादिष्ट होती हैं और ये पेट के लिए और पाचन शक्ति के लिए बहुत ही अच्छा होता है। थोड़ी देर बाद ढक्कन खोलकर फिर से हम इसको चम्मच चला लेते हैं और टमाटर और भाजी को मिक्स कर देते हैं। भाजी में अलग से पानी डालने की आवश्यकता नहीं है, इन्हीं भाजियों से जो पानी निकलेगी उसी से ही ये पक जाएगा। और ये बनाने में बहुत ही आसान है, इसमें कोई विशेष मसाले की ज़रूरत नहीं है, इसकी कोई विशेष इंग्रेडिएंट भी नहीं चाहिए। बहुत ही कम संसाधनों में बन जाने वाला और बहुत ही सेहतमंद भाजियाँ होती हैं ये। देखिए, अब भाजी से ही पानी निकल गया और इन्हीं पानी से ये पक जाएगा। चम्मच चलाकर बीच-बीच में इसको मिक्स कर देंगे ताकि नीचे चिपकने ना लग जाए, क्योंकि हमने अभी तक इसमें तेल का इस्तेमाल नहीं किया है। जब इसका पानी सूख जाए तब हम इसको अलग करके फिर इसमें बघार लगाएंगे। तब तक इसको पानी सूखने देते हैं और बीच-बीच में चम्मच इसको हिला डुला देंगे ताकि ये नीचे नहीं लगेगा। भाजी बहुत अच्छे से पकने लग गई है।
भाजी का पानी लगभग सूख चुका है। अब हम इसको बाहर निकाल लेते हैं और इसी कढ़ाई में फिर से बघार लगाने की तैयारी कर लेते हैं। उसी कढ़ाई को हमने लिया है और इसमें दो चम्मच तेल डाल देते हैं। अब इसमें हम कटी लहसुन की कलियां डालेंगे और जब ये लाल होने लगे तब हम इसमें लाल मिर्चियों के टुकड़े डालेंगे और थोड़ा सा प्याज डालेंगे। हमने एक छोटा प्याज लिया है। जब ये थोड़े पक जाए तब हम इसमें भाजी को डालकर तुरंत ढक देंगे। थोड़ी देर बाद ढक्कन निकालकर इसमें फिर से चम्मच चला लेंगे और इसमें जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो थोड़ा और निकलने देंगे और इसको थोड़ा सा ड्राई होने देंगे। दो से तीन मिनट में ये भाजी बनकर पूरी तरीके से तैयार हो जाएगी और आप इसे खाने के लिए रेडी पाएंगे। आप इसको चावल या रोटी के साथ सर्व करके खा सकते हैं। आपको जो पसंद है उसके साथ खाइए। इस भाजी की स्वाद लीजिए, यह बहुत ही अच्छा और स्वादिष्ट भाजी है और चने की पैदावार के दिनों में आसानी से मिल जाती है। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो लाइक कीजिए और अपने सुझाव कमेंट बॉक्स पर जरूर लिखिए।